तो आज वेलकम टू लाश्ट अमें टूशन मेना नम जेसन है और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे डेटा सिक्यूरिटी फुर एर पी डेटा मतलब कहा डेटा मतलब इन्फोर्मेशन या फिर कोई भी इंपोर्टेंट चीज उसको सिक्यूर करने को बोलते हैं अब सिक्यूरिटी किस पर डील करता है system access security data किसको कितना access देने का ये data यूज करने के लिए हो बदा है पर अगर पुरा data ही खतिरे में तो उसके लिए security लगेगा ना तो उसके रहे कुछ steps हैं तो फ़रे इसका definition देखते हैं it is the security of protecting मतलब it is the security मतलब protecting data from illegal modify, access, delete operations मतलब समझ रहे हो क्या ये एक security का type है जो deal करते है important data को illegal मतलब किसी के permission के बिना मतलब मैं अगर company का माले को मेरे permission के मेरे data को modify मतलब data को बदलना, access मतलब वो data को सुमडी में पढ़ना और delete मतलब वो data को delete करना मेरे permission के मेना तो ये data security वो protect करने में help करता है तो उसकी कुछ steps से जिसे वो protect करने में help करता है तो एक है data encryption disk अगर ये मेरा data है इजर से भार वाला बंदा easily data को पढ़ पाता है पर अगर मैं data को encrypt कर दूँगा मतलब ये data को ऐसे लिख दूँगा मैं समझो उल्टा लिख दूँगा तो वो ये नहीं देख पाएगा ये देख पाएगा ये मेरे को समझेगा data है specific data को कर सकते या तो अपन entire hard disk को एंक्रिप्ट कर सकते था कि वो चलो मान लिया कि उसने सिस्टम तोड़के मेरा access भी कर लिया वो इसको पढ़ने पाएगा तो यह था data encryption टेग्नीक दूसरा hardware module अभी समझो hardware level पर अपन protection कर सकते हैं अभी समझो यह मेरे server room है और इधर मेरे थीन server है इंपोर्टेंट इसमें मेरा पूरा company का data है लाखो रुपे का अभी मैंने इसके अंदर सब डाल दिया data encryption यह वो सब पर रात को को अंदर से दकाश तोड़के अंदर सीडी वीडी लेके भाग गया तो यह भी अननेसेसरी है न मतला भी होना नहीं चाहिए ऐसा फिर मैं कौनों में तर बड़ा सा पर फिजिकल लेवल पर प्रोटेक्शन दे दे देना यह तो मैंने ऐसे इसका वॉल्ट के एक्जम्पल दिया यह कुछ और भी हो सकते जिसे की कॉम्प्यूटर को लॉक एंड की में बंद करना है कि डिवास होता है लाप्टॉप का एक की रहता है कैनिंस्टन लॉक करके व अची है अगर यह की मैच हऊ थो यह तो एक्सेस कर वाएक बाएक बिए क्म आच नहीं हो तो एक्सेस नहीं कर बाएक आजโ vite के का कॉन्सेप्ट है डेटा मास्क मतलब क्या डेटा को किसी और देता के अंदर सुपाना अभी में कैसे समझा हूं अभी समझो अउग यह मेरा क by a b मतलब 11 मतलब a 12 मतलब b तो समझ दो क्या अब मैं यह जो डेटा है ना इसको मास्क कर रहा हूं दूसरे डेटा के अंदर a b के अंदर तो वो डेटा मास्किंग वा मतलब एक डेटा को कोई और डेटा से रिप्रेजेंट करना तो यह एक अच्छा टेक्निक के डेटा भी अपने हैकर लोग रहेता ना बहुत स्मार्ट रहते हो लोग समझ रहे हों कि आप कुछ हैकर यह सब सिक्यूरिटी तोड़ सकते तो लास्ट ऑप्शन क्या रहना चाहिए कि सिस्टम को पता लगना चाहिए कि भाई मैं तो चल दिया हूं मैं और डेटा को बचा नहीं प करते हैं अपने को भी डेटा लगता है है कि नहीं तो यह पहले क्लाउड में अच्छा बैक अप लेगा बैक अप हर रात को लेकर रखते और जो भी फिजिकल ड्राइब में रहेगा वो सब वो डिलेट कर देगा तो यह ता आज का वीडियो डेटा सिक्यूरिटी के बारे म होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो and that's it and thank you for watching